Hello everyone, welcome to my class. आज हम जो हमने पहले fraction पढ़ा था, आज हम उसको ही आगे कंटिन्यू करने जा रहे हैं, exercise 6.1 fraction की। बच्चों देखिए, सबसे ज़्यादा आपको दिक्कत मिसिंग नंबर निकालने में ही आती है, कैसे पेपर में आप मिसिंग नंबर निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें fraction दे रखी होती है, फाइव, फाइव अपॉन में सेवन दे रखी है और इधर हमें इक्वल टू में ये दे रखा है और हमें नंबर ये निकालना है। तो हम कैसे निकालेंगे, फाइव अपॉन में सेवन पेपर में थर्टी फाइव। देखिए हम इसको अप्लाई कर देंगे तो थर्टी फाइव आता है, फाइव सेवन से थर्टी फाइव, और नीचे भी ऊपर जिस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे उसी नंबर से नीचे मल्टीप्लाई करेंगे हम, क्योंकि ये रूल होता है। और सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो ये आपका ये आंसर आ गया। ऐसे हम दूसरा पार्ट करेंगे, हमें दे रखा है नाइन अपॉन में थर्टीन और नीचे हमें दे रखा है सिक्सटी फाइव, तो थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव होता है, इसलिए नाइन फाइव ज़ा भी हम करेंगे फोर्टी फाइव, तो ये हमारा आंसर आ गया। देखो बच्चों, जैसे हमने ऊपर सीखा था अभी मिसिंग नंबर्स, मिसिंग नंबर कैसे निकाल सकते हैं fraction में, ऐसी दूसरी तरीके से भी आता है, जैसे ये दे रखा है, हम इसको कैसे निकालेंगे। देखिए हमें ये इधर इक्वल टू में सेम डिजिट दे रखी है, तो हम कैसे निकालेंगे, हम इसको डिवाइड करेंगे। जो हमें ये वाला नंबर दे रखा होता है, जो बाहर इक्वल टू में हमें दे रखा होगा, तो हम कैसे करेंगे इसको, फोर्टी डिवाइड बाय मतलब फोर्टी डिवाइड बाय एट, तो एट को हम डिवाइड करेंगे फोर्टी से, तो क्या आ गया हमारा फाइव, क्योंकि फाइव एट फाइव एट फाइव ज़ा फोर्टी होता है इसलिए, तो इसलिए हम यहाँ पे हमारा फाइव आ जाएगा आंसर। ऐसे हम नीचे करेंगे फाइव ही आएगा हमारा आंसर क्वेश्चन, मतलब जो हमने नंबर निकालना है ये हमारा फाइव आएगा, ठीक है। दूसरी तो, और हम आपको एक और एग्जांपल देते हैं। दूसरे क्वेश्चन में कैसे दे रखा है, ऊपर अलग तरीके से दे रखा था, हमें ये निकालना था किससे हम डिवाइड करें तो हमारा क्या ये आंसर आए। तो हमें अब नीचे क्या दे रखा है, हमें नंबर दे रखा है डायरेक्ट, हमें डिवाइड करके लिखना है, ठीक है। तो हम कैसे डिवाइड करेंगे, डायरेक्ट डिवाइड कर सकते हैं हम। अगर हम ट्वेंटी फोर को टू से करेंगे तो हमारा ट्वेल्व आ गया आंसर, ठीक है। आंसर दो तरीके से पेपर में पूछ सकते हैं। बच्चों आज की क्लास यहीं पर हम एंड करते हैं और हम आगे क्लास में एच सी एफ सीखेंगे और एल सी एम सीखेंगे, कैसे हम fraction का एल सी एम और एच सी एफ निकालते हैं, और आगे हम उसकी एक्सरसाइज भी सीखेंगे। आज के लिए क्लास यहीं पर ख़त्म होती है।